Global city नाम तो सुना ही होगा आपने, अगर नहीं सुना तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ। global city आने वाले समय में गुड़गांव का एक ऐसा एरिया होगा जो शायद दुबई और सिंगापुर को भी टक्कर दे। अब वो कैसे, तो ये जानने के लिए ना आपको हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहना पड़ेगा। तो विदाउट स्किप किए मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए। So hello and welcome everyone, मेरा नाम है शिल्पी श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल K Buyers Club. और जो नए हैं इस चैनल पे मैं उन्हें बता दूं, आप देखते हैं हमारे चैनल पे इंडिया के one of the best properties की वीडियो, चाहे वो कमर्शियल हो, चाहे रेजिडेंशियल हो, या फिर बात करनी हो किसी भी रियल स्टेट टॉपिक की, और जिसके कारण आपका घर बैठे-बैठे रियल स्टेट में एक परफेक्ट इन्वेस्टमेंट सर्च करना हो जाता है बहुत ही ज़्यादा आसान। सो गाइस, जैसा कि हम सभी जानते हैं, द्वारका एक्सप्रेसवे का 11 मार्च को इनॉग्रेशन हो चुका है, जो हमारा गुड़गांव वाला पैच था। और जैसे ही इनॉग्रेशन हुआ है, गुड़गांव के अंदर जो द्वारका एक्सप्रेसवे से लगे हुए जितने भी सेक्टर्स हैं, जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, उसके अंदर बहुत ही अच्छा अप्रिशिएशन देखने को मिल रहा है। यानी कि द्वारका एक्सप्रेसवे के इनॉग्रेशन के बाद गुड़गांव का रियल एस्टेट बूम पे है। और यानी कि अगर आप अभी इन्वेस्ट करते हैं वहाँ पे तो आपको बहुत ही अच्छा अप्रिशिएशन और बहुत ही अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। अब गुड़गांव का नाम सुनते ही सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या आता है? Cyber hub. जी हाँ, गुड़गांव का नाम सुनते ही सबसे पहले हमारे आगे साइबर हब की ही इमेज आती है। और आए भी क्यों ना, साइबर हब जैसी जगह शायद ही इंडिया में कहीं और है। तो अब टाइम आ चुका है गुड़गांव को एक नई पहचान देने का। तो हरियाणा गवर्नमेंट ने एक बहुत ही अमेजिंग प्रोजेक्ट लॉन्च किया जिसका नाम है global city. जी हाँ, ये global city शायद आगे चल के साइबर हब को टक्कर दे या फिर उसको रिप्लेस ही कर दे। तो बात यहाँ ये आती है कि global city में ऐसी क्या खासियत है कि ये साइबर हब को भी पीछे छोड़ देगी और शायद दुबई और सिंगापुर को टक्कर देगी। तो चलिए इस वीडियो में हम यही जानते हैं और साथ में हम ये भी जानेंगे कि global city बनने के कारण आसपास के सेक्टर्स में किस तरीके का आपको इम्पैक्ट पड़ेगा या फिर आपको कैसा अप्रिशिएशन या फिर क्या फ़र्क देखने को मिलेगा। तो चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले global city की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं global city की डिटेल से। तो बेसिकली जो global city बनाई जा रही है वो गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा के अंडर बनाई जा रही है और इस प्रोजेक्ट पे काम कर रही है Haryana state industrial and infrastructure development corporation यानी कि HSIIDC। असल में गवर्नमेंट ने इसे सिटी इन सिटी का नाम दिया है। बेसिकली इसका जो डेवलपमेंट प्लान है वो सिंगापुर और दुबई के बेस पर ही है। जिस तरीके से दुबई के अंदर एक आइकॉनिक टावर बुर्ज खलीफा है, उसी तरीके से global city के अंदर भी एक आइकॉनिक टावर बनाया जाएगा। जी हाँ, जिसके वजह से गुड़गांव को एक नया पहचान देगा। इस प्रोजेक्ट की जो लोकेशन है उस लोकेशन के कारण भी ये प्रोजेक्ट बहुत ही अमेजिंग और मैग्निफिसेंट बन जाता है। तो सबसे पहले चलिए बात करते हैं अगर हम लोकेशन की, तो ये जो टोटल global city बनाया जा रहा है वो 1008 एकड़ के अंदर बनाया जा रहा है।
जिसमें जो सेक्टर आने वाले हैं वो है 36 सेक्टर, 36 बी सेक्टर, 37 सेक्टर और 37 बी सेक्टर। यहाँ आपको 700 मीटर का तो पटौदी रोड लगेगा, अप्रॉक्स 400 मीटर पर द्वारका एक्सप्रेसवे लगेगा। और द्वारका एक्सप्रेसवे के पास होने के कारण द्वारका एक्सप्रेसवे से आपको डायरेक्ट एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। इसके साथ साथ आपको एन एच एट की कनेक्टिविटी भी मिलेगी और बैक साइड से आपको ओल्ड गुड़गांव की कनेक्टिविटी मिलती है जो सीधे हीरो होंडा चौक पे जाकर मिलती है। और इसके अलावा आपको एन एच एट की भी कनेक्टिविटी मिलती है। तो लोकेशन बहुत ज़्यादा प्राइम हो जाती है और सारे आपको ऑलमोस्ट सारी कनेक्टिविटी आपको मिल जाती है, चाहे मैं बात करूँ द्वारका एक्सप्रेसवे की, पटौदी रोड की, एन एच एट की, ओल्ड गुड़गांव की, न्यू गुड़गांव की, तो कनेक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रहने वाली है इस प्रोजेक्ट की।
इसके अलावा हुडा सिटी सेंटर से मानेसर तक जाने वाली मेट्रो लाइन भी इस सिटी से होकर ही निकलने वाली है। साथ ही आरआरटीएस की हाई स्पीड रैपिड ट्रेन भी आपको इस सिटी से ही चलते हुए नजर आने वाली है। कनेक्टिविटी के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर होने वाला है और इस सिटी का इंफ्रा भी बहुत ही अमेजिंग होने वाला है।
global city एक मिक्स लैंड यूज प्रोजेक्ट है।
इस पूरी सिटी में school, hospital, housing societies, mall, entertainment hub, business सभी तरह की फैसिलिटी देखने को मिलेगी। Global City Haryana के लिए ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट रहने वाला है और ये नॉर्थ इंडिया की सबसे बड़ा आईटी हब भी बन सकता है।
तो बहुत ही अमेजिंग प्रोजेक्ट है ये पूरा का पूरा global City. आप सोचिए इसके अंदर आपको रेजिडेंशियल भी मिल रहा है, वाटर बॉडी भी मिलने वाली है, साथ में आपको रेजिडेंशियल retail space, तो काफ़ी अच्छा आपको इसके अंदर लुक एंड फील देखने को मिलने वाला है। बहुत ही अमेजिंग इंटरनेशनल लेवल पे इसको रेडी किया जाएगा। और global City बनने के कारण यहाँ के आसपास के सेक्टर्स को बहुत ही ज़्यादा अच्छा अप्रिशिएशन भी देखने को मिलेगा। इसके साथ जो लगे हुए सेक्टर्स हैं उसके अंदर बहुत ही अच्छा रियल एस्टेट बूम देखने को मिलेगा। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि ये टोटल जो आपका 1000 एकड़ का जो पूरा का पूरा लैंड पार्सल है, इसके आसपास और भी बहुत सारे सेक्टर्स लगते हैं। फॉर एग्जांपल आपका 36A हो गया, 37D हो गया। तो अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट देगा, यानी कि अगर आप ऐसे दो सेक्टर्स हैं जहाँ पे अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको फ्यूचर में बहुत ही अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा, वो सेक्टर्स हैं आपके 36A और 37D। जी हाँ, जो 36A सेक्टर है ये global City से काफ़ी लगता हुआ आ, सेक्टर है, यानी कि बहुत ही अच्छा अप्रिशिएशन यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो भी प्रोजेक्ट आ रहे हैं अगर आप उसके अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो वो आपका लॉन्ग टर्म बेनिफिट आपको देके जाएगी, यानी वो एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होगी। क्योंकि हम सभी जानते हैं global City जो है उसको बनने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। जी हाँ, वो द्वारका एक्सप्रेस।
वे में जब इतना टाइम लग गया उसको बनने के लिए, तो सोचिए global city को बनने में कितना टाइम लग जाएगा। यानी कि वो एक लॉन्ग टर्म बेनिफिट आपको देके जाएगा, ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आपकी कहलाएगी। और 37D का भी थोड़ा बहुत पार्ट लगता है आपका global city से। तो यहाँ पे भी आने वाले जितने भी प्रोजेक्ट हैं अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा फ्यूचर में आपको बहुत ही अमेजिंग अप्रिशिएशन देखने को मिलेगा। global city के अंदर जो ये फ्रेश वाटर लेक का कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं, ऐसा कॉन्सेप्ट आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। और इस कॉन्सेप्ट के कारण इस प्रोजेक्ट का लुक एंड फील बिल्कुल चेंज होने वाला है, यानी बहुत ही अल्टीमेट फील आपको आने वाला है इस प्रोजेक्ट के अंदर। अगर मैं बात करूं तो ऐसा कॉन्सेप्ट आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा, चाहे हम बात कर लें साइबर हब की। आपको ऐसा कॉन्सेप्ट देखना है तो आपको डीएलएफ कमेलिया में देखने को मिल जाएगा, लेकिन वहाँ का प्राइस हम सभी जानते हैं। तो बेसिकली ये सारी डिटेल्स थी global city की। अभी ज़्यादा डिटेल्स सामने नहीं आ रही है global city की, लेकिन कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इसका काम स्टार्ट होगा। इसलिए ये बात हो गई global city की। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी। सो आपको कैसी लगी वीडियो ज़रूर हमें बताइएगा, और हाँ, आपको अगली कौन सी वीडियो देखनी है आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, स्टे सेफ।